है व्योममित्र। व्योममित्र एक रोबोट है, लेकिन ये इंसानों की तरह काम करती है। Gaganyaan mission पर पहले व्योममित्र को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा।
भारत के Gaganyaan mission के लिए तैयार है व्योममित्र, भारत की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री जो इंसान नहीं है। बिल्कुल इंसान की तरह दिखने वाली, बातें करने वाली इस रोबोट को देखकर कोई भी धोखा खा सकता है। ये भारत के Gaganyaan mission को सफल बनाने की अहम कड़ी है और इसका नाम है व्योममित्र। Gaganyaan mission पर अंतरिक्ष यात्रियों को भेजने से पहले इसरो अंतरिक्ष यान की सुरक्षा का जायजा लेने के लिए एक महिला रोबोट व्योममित्र को अंतरिक्ष में भेजने की तैयारी कर रहा है। व्योममित्र gaganyaan के क्रू मॉड्यूल को पढ़ेगी और जरूरी निर्देशों को समझेगी। यह अंतरिक्ष में एस्ट्रोनॉट की तरह ही काम करेगी और किसी भी तरह की गड़बड़ी मिलने पर चेतावनी भी देगी। इसके साथ ही ये ग्राउंड स्टेशन में मौजूद वैज्ञानिकों और मिशन की टीम से संपर्क कर बात करेगी। रोबोट व्योममित्र को उन सभी मापदंडों को रिकॉर्ड करने का काम सौंपा जाएगा जिनका इस्तेमाल इंसानों पर उड़ान के प्रभावों का अध्ययन करने के लिए किया जाएगा। इससे मुख्य मिशन में अंतरिक्ष यात्रियों का जीवन सुरक्षित रखने में मदद मिलेगी। इस मिशन में लगी इसरो को बड़ी सफलता मिली है। अंतरिक्ष की यात्रा पर जाने के दौरान दबाव को सहने के लिए व्योममित्र का स्पेशल हेड डिजाइन किया गया है। सिर का पूरा हिस्सा उच्च शक्ति वाले एल्यूमिनियम एलॉय से बना है। इसका वजन 800 ग्राम है। gaganyaan की मुख्य उड़ान से पहले इसरो दो मानव रहित मिशन gaganyaan 1 और gaganyaan 2 लॉन्च करेगा। ये दोनों मिशन इस साल के अंत तक लॉन्च किए जाएंगे। मुख्य Gaganyaan mission अगले साल 2025 में भेजा जाएगा। इसमें 3 अंतरिक्ष यात्रियों को 3 दिन के लिए पृथ्वी से 400 किलोमीटर ऊंचाई पर भेजा जाएगा। ये मिशन कामयाब रहा तो वो दिन दूर नहीं जब अंतरिक्ष की दुनिया में भारत अमेरिका और रूस को पछाड़कर सबसे आगे निकल जाएगा।
कोलकाता के आरजीकर अस्पताल में लेडी डॉक्टर के साथ दरिंदगी के बाद, मर्डर की वारदात के बाद अस्पतालों की सुरक्षा को लेकर कई सवाल उठे। डॉक्टर्स प्रोटेक्शन एक्ट की मांग कर रही हैं, लेकिन घटना से कितना सबक मध्य प्रदेश के अस्पतालों ने लिया। छिंदवाड़ा में देर रात news18 की टीम ने जाकर इसका जायजा लिया। अस्पताल में कोई गार्ड नहीं था। इमरजेंसी यूनिट में केवल एक गार्ड था। 5 मंजिला इमारत की तीसरी मंजिल पर शराब पीकर लोग हंगामा भी करते दिखे, लेकिन तब भी कोई गार्ड वहां नहीं पहुंचा। और इतना ही नहीं, अस्पताल में लगे ज्यादातर सीसीटीवी कैमराज बंद मिले हैं।
कंट्रोल रूम में एक गार्ड मिला, लेकिन उसे भी सीसीटीवी की कोई जानकारी नहीं थी और ऐसे में साफ है कि कोलकाता की घटना से अस्पताल प्रबंधन ने कोई सबक नहीं लिया।
देखिए, इस वक्त हम मौजूद हैं कैमरा कक्ष के जो कंट्रोल रूम होता है, यहाँ के सीसीटीवी कैमरे के कंट्रोल रूम में हम मौजूद हैं। यहाँ पर आए गार्ड ने, जो गार्ड यहाँ हमें मौजूद मिला उनने जरूर इस पूरे कमरे का मुआयना कराया। आइए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यहाँ कैमरा यूनिट काम कर रही है, यानी सीसीटीवी कैमरे जो हैं वो किस तरह से काम कर रहे हैं। देखिए, ये जो टीवी है फिलहाल वाली, ये पूरा कक्ष खाली है, साफ है, यहाँ पर कोई भी कर्मचारी मौजूद नहीं है। यदि रात में सीसीटीवी की आवश्यकता पड़ जाए, कोई जरूरत पड़ जाए, तो यहाँ ऐसा कोई कर्मचारी नहीं है, किसी को ये ऑपरेट करते नहीं आता जो ये बता सके कि हाल में क्या घटनाक्रम हुआ था। ये एक बड़ी लापरवाही है। हमें जो पता चला है यहाँ पर हमारे सूत्रों से कि यहाँ पर तकरीबन 4 मंजिलों में जो कैमरे हैं वो सारे बंद पड़े हुए हैं, केवल मुख्य मार्गों के जो कैमरे हैं वो भर चालू है। यानी साफ तौर पे ये यहाँ पर पता चलता है कि लापरवाही किस कदर है। हालांकि लगातार घटनाएं हो रही हैं, उसके बावजूद अस्पताल प्रबंधन कैसी लापरवाही बरत रहा है।
मंदसौर में जिला अस्पताल में मरीजों के परिजनों ने धर्मशाला में इसे बदल दिया है और बड़ी संख्या में लोग यहां पर सोते पाए गए। वहीं अस्पताल की सुरक्षा की जिम्मेदारी 2 गार्ड्स के भरोसे है। news18 की टीम पुलिस चौकी पहुंची तो गार्ड नदारद थे। वहीं अस्पताल में क्या हालात हैं वो भी आपको दिखाएंगे। news18 की टीम जब पुलिस चौकी पहुंची तो कोई था नहीं अस्पताल में। सीसीटीवी तो लगे हुए हैं, लेकिन पिछली बार की तरह इस बार भी ज्यादातर खराब कैमरास हैं। अस्पताल में निजी सुरक्षा गार्ड्स भी नहीं है और इमरजेंसी में कोई कर्मचारी भी नहीं दिखा और लोग इंतजार कर रहे हैं। अस्पताल प्रबंधन से व्यवस्था को लेकर बात की तो उन्होंने माना कि सुरक्षा के पर्याप्त इंतजामात नहीं हैं।
दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और हमारा जो चिकित्सक स्टाफ और अन्य स्टाफ इससे भयभीत है और इस संबंध में हम समय समय पे शासन से मांग भी करते आ रहे हैं।
रियलिटी चेक में हमने देखा कि मंदसौर के जिला चिकित्सालय के हालात कैसे हैं। यहाँ पर न तो पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था है और न ही अस्पताल प्रबंधन के इंतजामात ठीक से है। रात को यह अस्पताल पूरी तरह से धर्मशाला में तब्दील हो जाता है और सैकड़ों अनावश्यक रूप से लोग यहाँ पर खुले बरामदे में सो जाते हैं। ये वही लोग हैं जो मरीजों के साथ में आते हैं, लेकिन एक से ज्यादा परिजन साथ आने के कारण इस तरह की स्थिति बनती है। अस्पताल प्रबंधन का यही कहना है कि हमारे पास पर्याप्त सुरक्षा बल मौजूद नहीं है, इसी कारण यहाँ पर अनावश्यक लोग आ जाते हैं और अस्पताल को धर्मशाला में तब्दील कर देते हैं। यही हालात यहाँ की अन्य व्यवस्थाओं के भी है, जहाँ पर अव्यवस्थाओं के चलते खामियाजा मरीजों को भुगतना पड़ता है। फिलहाल डॉक्टरों की सुरक्षा के बारे में अगर कहा जाए तो यहाँ पर एकमात्र पुलिस चौकी है, उसमें 2 लोग मौजूद है और वो भी रात के समय यहाँ पर मौजूद नहीं थे और अन्यत्र घूम रहे थे।
सवाल यह है कि डॉक्टरों की सुरक्षा के लिए सरकार कड़ी व्यवस्था करने की बात कर रही है और डॉक्टर सुरक्षा की मांग कर रहे हैं, लेकिन जो जिम्मेदार पद पर पदस्थ है और जिनकी जिम्मेदारी सुरक्षा की है वो ही अगर सुरक्षा में लापरवाही बरतेंगे तो डॉक्टर्स और अन्य स्टाफ की सुरक्षा कैसे होगी। नरेंद्र धनोतिया, news18, Mandsaur.
और यहां लेना एक छोटा सा ब्रेक, बहुत जल्द लौटते हैं।